इस कोरोना महामारी में सबसे ज़ादा जिनको संक्रमन का खत्रा हो रहा है वो हमारी गर्वती महिलाएं है मास्क पेने, सोशल डिस्टेंसिंग करें, ये सारी चीज़ के रहते हुए उसके अलावा खान पान का अपना पूरा ख्याल रखें ये वाइरस जो है, एर में है, वो भी हम जिसको हम लोग ट्रंस्मिशन उससे हो रहा है बारे में हम आपको ये कहना चाहेंगे, सबसे पहले अवेरनिस की ज़रूरत है नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया टाइम 24 निउस में, मैं आपके साथ स्वाती आज हम मौजूद हैं पालम में सिर्थ दिव्यप्रेस्थ हॉस्पिटल में और हमारे साथ है गाइनेकोलोजिस्ट डॉक्टर प्रियंका बहुत बस वागत नमस्का अगर एक प्रेगनेंट मुवमेन को COVID-19 हो जाता है तो बच्चे में ऐसे इसकी उपर स्टडीज चल रही है और बहुत ही कम चांसेज हैं कि उनमें ट्रांस्मिशन हो सकता है इसके दिलिवरी के बाद इसके थोड़े से चांसेज बढ़ जाते हैं इस इंफेक्शन होने के कि ये इंफेक्शन जो है मास से बच्चे को जा सकता है इस करोना महामारी के चलते जो प्रेगनेंट लेडीज हैं अभी उनको किस तरह की डाइट फॉलो करनी चाहिए क्या-क्या फिजिकल एक्टिविटी उनको करनी चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए ज़िए जैसे मैंने पहले बताया कि इस करोना महामारी में सबसे ज़्यादा जिनको संक्रमन का खत्रा हो रहा है वो हमारी गर्वती महिलाएं है इसलिए सबसे पहले ख्याल तो यह रखना होता है कि मास पहनें, सोशल डिस्टेंसिंग करें ये सारी चीज के रहते हुए उसके अलावा खान-पान का अपना पूरा ख्याल रखें जैसे जिसको हम अपने ये में बिल्कुल ही पौश्टिक आहार लें जादा से जादा हाई प्रोटीन डायेट जिसको हम कहते हैं वो खाया करें उसके अलावा हाइड्रेशन का अपना पूरा ख्याल रखें पानी है जूस हो ये सारी चीजों का पूरा का पूरा ख्याल रखा करें परियाप्त नीन लिया करें जैसे कि जो कि दिन में 2 घंटे का रेस्ट और रात को कम से कम 6-8 घंटे का अपना जो डेली का दिन चरिया है रेस्ट है वो प्रॉपर नीन अच्छी लें ये सारी चीजों का ख्याल रखा करें उसके अलावा जैसे आपने बताया कि फिजिकल अक् हिलाओं के लिए इस्पेशली हम बता रहें जिनकों नहीं ये संक्रमन हुआ है उनके लिए वो अपना रोजाना जैसा वो दिन्चरिया वो अपना काम करें जो भी रेगुलर ये करें हाँ ये मैं सला नहीं दूंगी कि वो बाहर जाएं बाहर पार्क में जाएं या फिर उस बहुत असान से लोम विलोम जो प्राइडायाम कहते हैं योगा कर लिया यह सारी चीजों के जैसे हो गया स्ट्रेचिंग्स हो गया है इस तरह की एक्सराइज़स थोड़ी बहुत हलके फूलकी कर सकती है इसमें कोई दिक्कत नहीं है मेरा नेक्स सवाल आपसे यह है कि कुछ महिलाओं में आजकल टीनेजर्स में भी बहुत देखा जा रहा है जो मैंसुरेशन साइकल होती है वो डिले हो जाती है कभी कभी दो महिन या तीन महिने भी लेट हो जाती है उनको नहीं आता है तो आप तो इसके लिए जी जी बिलक पैनिक ना करें सब्सक्राइब के लिए है कि ही ये बात ये नलाइसटैल मोडिफीकेशन जो की इस सब्सेंपॉर्टेंट है जो सो काल हम जंक फूद्स कहते हैं जंक फूद्स में जैसे कि पास्ता है, आलू है, पोटेटो चिप्स है, मैगी है ये आप कम ये पे खाया कीजिए उससे अच्छा है कि आप हिल्दी डायेट लें जिसमें फल है, सबजियां है, सलाद है दाल हो गए, दूद हो गए, पनीर है जो आपको पसंद आता है, वो सारी चीज़े खाएं तो ज़्यादा बेतर रहेगा उसके अलावा थोड़ा बहुत अपना खेले कूटती है जो भी करती हैं, जो एक्सिसाइज करती हैं skipping से लेके, जो भी काडियो करती हैं, अपना वो करें जो भी proper ये में करती हैं, अपना proper rest लें देर रात तक जगे नहीं, ये सारी चीज़ जो एक सकाडिया अंडिदा में उसको maintain करते वे, ये सारी काम करें और अगर यही problem 40 से 50 तक की उमर की जो महिलाएं होती है उनको हो जाएं तो के नॉर्मल हैं, देखिए, बात है कि ये जो menstrual irregularity होती है, extremes of age में बहुत जादा होती है चाहे वो बिल्कुल अगर बिल्कुल teen हैं जिनको शुरू होने वाला है या जिनको जाने वाला है, तो अगर हम सिर्फ physiology पे जाएं तो जैसे कि उसके लिए कुछ test होगा है, वो हम test कराके देखते हैं जिसमें कुछ blood test होते हैं, कुछ hormonal test होते हैं, वो हम करके देखते हैं ultra sound होता है, उसके accordingly हम लोग start करते हैं अगर वो सब ठीक रहता है, तो उसके जादा परेशान होने वाली बात नहीं especially अगर क्योंकि जो menopause के age है, हमारी उसको हम लोग कहते हैं कि 45 to 50 years तक के age में वो होता है, तो अगर उस समय हो रहा है तो कोई दिकत वाली बात नहीं है, लेकिन अगर वही चीज आपको परेशान कर रहा है periods में irregularity है, और वो 40 से पहले ऐसी वाली दिकत आ रही है तब उसके लिए थोड़ा हम सतरकता से जादा सोचते हैं, अपना वो सारी चीज, सारे टेस्ट, वो सारी चीज कर करके हम लोग वो सारा देखते हैं, अगर सब ठीक रहता है, तो उसके accordingly बस हम लोग को manage करना होता है माम कुछ महीलाओं में breast pain होता है, पर वो उनको ignore कर देती है, पर वो आगे चलकर breast cancer जैसी बीमारियों को जर्म देती है इस बारे में हम आपको ये कहना चाहेंगे, सबसे पहले awareness की जरूरत है, हमारे society में और ये awareness कहीं से भी शुरू हो सकती है, छोटे scale से लेके बड़े scale तक especially जैसे कि हमारे hospital में जो भी महिलाओं आती है, especially जो भी हम patients को देखते हैं, हम उनलों को कुछ चीजों के बारे में जरूर बताते हैं, जैसे आपने breast pain के बारे मताया है, breast pain के तो वैसे multiple causes हो सकते हैं, अगर एक mother lactating है, जो दूद पिलाती है, उसमें भी हो सकता है, उसका cause अल हो गया है, जैसे कि for example, अगर आप मुझसे पूछे breast cancer से related, तो यह कहेंगे कि कोई भी महिला, जो कि अपने घर में रहती है, कुछ आसान सी चीजें हैं, जो वो खुच से कर सकती है, सबसे खाली time उसको नहाते समय मिलता है, जब वो आप washroom में रहती हैं, यह करती हैं, कुछ नहीं करना है, मिरर के सामने खड़े होके, अपने आपको खुच self examination करना है, अपने दोनों breast को खुच से self examine कर सकती हैं, उसके कुछ steps होते हैं, जिनको वो properly वो चीजों को करके, वो खुच अपने हाथों के पंजों से ही दबा कर, वो सारी चीजों को देख लिया, वो सारों क जैसा हो, या फिर दूज जैसा हो, या फिर blood जैक कुछ भी हो, तब तो उन्हें अपने डॉक्टर से जरूर मिलना चाहिए एक बर evaluation के लिए, तो डॉक्तर आपको बहुत बहुत धन्यवार, थैंक यू, इन्हों ने अपना कीमती समय निकाल कर हमार से बात करी महिलाओं की स समसाओ के बारे भी, तो क्यामन जॉनलिस्ट नीरच के साथ, स्वाती, इंडिया टाइम 24 News, नमस्कार.